आईए चार पंक्तियों में मां बागेश्वरी की आराधना करता हूँ आज की साम इस खुबसूरत साम को इसलिए आदेशित करजिये तालियों के माध्यम से कि मां बागेश्वरी समंच पर विराजमान हो मां जगजली जगदंबिका की लिए धर्ती हो मां कंठ दे इन कवियो को कि आज आज आपको मनहर से मनहर प्रस्थिती दे पाएं देखिए हम संख्यावल में आप कितने हैं इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है लेकिन आप घनतम में कितना है इससे मेरा लेना देना है मैं यह जानता हूँ मेरे सहर के सब्स्थित लोगों की आज आगवानी है इ सब्सक्ति की जवत कहानी चाहिए सादरी दुनिया हो जाती है दिवानी बस एक मुस्की महर्मानी चाहिए आए जरा अपने तालियों के माध्यम से इस यग्जी की आहूती में समलित होईए मा मैं वानी की वंदना के लिए प्रताब गड़ से हाई मा बागेश्वरी की वंदना के लिए आतरनिया दीदी पृति पांडे जी को आमंत्रिक करता हूँ मा वागदेवी वसुधा को नमन करती हूँ मंच पर विराजित मा की प्रतिमा को प्रणाम मा की अराधना करने का सभाग ये प्राप्थ हुआ है आप सभी तालियों के साज से मा की अराधना करने में सह्यो nervous करिएगा स्वागत हुए हंस वाहिनी ज्यानदाइणी कड़ दो क्रिपा महान छेड दो मावीडा कीता छेड दो मावीडा कीतान छेड दो मावीडा कीता और बंदनी विज़ित करती हूं माँ के चड़ों मैं ज्यान बुथि की विमलधार दो मेरे सब्दुर गुणनिवार दो मन मंदिर में करो बसेरा मेरे गीतों को सुधार दो मन मंदिर में करो बसेरा मेरे गीतों को सुधार दो भारत मा की बनो साधिका करूं सदा गुड़ गान छेड़ दो मा वीडा की तान छेड़ दो मा वीडा की तान दूसरा बंद ने विज़ करते हूं भावों का मैं गीत मनों हर नित का विता में गाऊं गान लिखूं भारत माता की जब लेखनी चलाऊं दूर निराशा हो जन जन की दे दो सुखद विहान छेड़ दो मा वीडा की तान दोस्ते थान